मैंने इस फ़ोन को इसमें दो तीन नेगेटिव पॉइंट्स होने के बावजूद भी सेवेंटी फोर थाउज़ेंड में खरीदा है। सबके दिमाग में पहले नेगेटिव पॉइंट्स ही आते हैं, पॉजिटिव पॉइंट्स पर तो बहुत कम फोकस होता है। इस फ़ोन में कुछ ऐसे भी पॉइंट्स हैं जो iPhone 14 Pro को भी पीछे छोड़ देंगे और वो पॉइंट्स बहुत प्रैक्टिकल है। जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं वो है इसकी 60 हर्ट्ज डिस्प्ले, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ना होना और टेलीफोटो लेंस का ना होना। यहाँ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं इसके updated camera sensors, 2x optical level का zoom, type C port, matte finish, perfect size, weight reduction redesign frame के साथ, next generation HDR photos and videos के लिए और बेस्ट डिस्प्ले जहाँ पीक ब्राइटनेस 2000 निट्स की है और एप्पल A16 bionic processor. अब शेयर करती हूँ मेरा रियल लाइफ एक्सपीरियंस जो इस फोन को best value for money iPhone बनाता है और ये एकदम प्रो लेवल का है। मैं इस फोन को पिछले सात दिन से यूज कर रही हूँ और मेरा एक्सपीरियंस कुछ इस तरह से है। इससे मैंने बहुत सारे फोटोज खींचे हैं, ज्यादातर इसके 48 मेगापिक्सल मेन सेंसर से हैं। फोटो की क्वालिटी एकदम एक्सीलेंट है, हर एक फोटो को देखकर ही समझ आ जाएगा कि ये इस आईफोन से ली हुई फोटो है। यहाँ डायनामिक रेंज एक्सीलेंट है, फोटोज को जूम करने पर भी डिटेल भी अच्छी है। इसके मेन कैमरा से वीडियो क्वालिटी हमेशा की तरह बेस्ट है और ये इतना अच्छा है कि एवरेज कैमरा की जगह किसी की शादी की वीडियो रिकॉर्डिंग इससे आराम से कर सकते हैं पार्ट टाइम अर्निंग के लिए। अल्ट्रा वाइड लेंस यहाँ बहुत अच्छा है और मेन लेंस के जैसे ही फोटो क्लिक करता है, जहाँ dynamic range and colour tone same ही है। अल्ट्रा वाइड से भी वीडियोस की क्वालिटी अच्छी है। मैंने ये वीडियो अल्ट्रा वाइड लेंस से लिया है और मुझे ये बहुत पसंद आया। टेलीफोटो लेंस से भी अच्छे फोटो आते हैं। यहाँ भी मैंने कई सारे फोटो खींचे हैं और फोटो की क्वालिटी एकदम मस्त है। इसके पोर्ट्रेट फोटो भी अच्छे हैं, कहीं-कहीं एज डिटेक्शन मिस हुआ है, लेकिन फोटो क्वालिटी में कोई कमी नहीं। ये सारे पोर्ट्रेट फोटो मैंने इसी फोन से लिए हैं। टेलीफोटो लेंस से भी वीडियो क्वालिटी एक नंबर है और इससे किसी को कोई कंप्लेंट नहीं होनी चाहिए। फ्रंट कैमरा से फोटोज आप देख सकते हैं, चाहे डायनामिक रेंज हो, कलर टोन या फिर डिटेल्स, सब अच्छा है। इसका विविड मोड मुझे ज्यादा पसंद है, जो कि फोटो को थोड़ा अच्छा बना देता है, क्योंकि नॉर्मल मोड में ना कुछ ज्यादा ही रियलिस्टिक फोटोज आती हैं जो देखने में उतनी अच्छी नहीं लगती। फ्रंट से पोर्ट्रेट फोटो भी बेस्ट क्वालिटी के हैं और एज डिटेक्शन भी अच्छा है।
ये इसके मेन कैमरा से मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। यहाँ काफ़ी नॉइज़ है, फिर भी इसका साउंड सुन सकते हैं। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इसका साउंड कैसा लग रहा है। ये इसके फ्रंट कैमरा की रिकॉर्डिंग है और पीछे मेरा बेटा दिख रहा है। इसकी साउंड क्वालिटी भी आप चेक कर सकते हैं।
वैसे मैंने यहाँ पर कोई स्पेसिफिकेशंस नहीं बताए क्योंकि वो तो सब वेबसाइट पर पढ़ ही सकते हैं। यहाँ मैं रियल लाइफ एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ, फिर भी मैं इसके स्पेसिफिकेशंस वीडियो के एंड में बता दूंगी। तो मुझे इसका कैमरा बहुत अच्छा लगा, लेकिन अगर किसी और फोन से कंपेयर करेंगे तो skin tone and portrait photos में ये थोड़ा पीछे रह सकता है, वरना इससे कोई कंप्लेंट नहीं। इसकी डिस्प्ले भी सच में प्रो है, कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस एकदम बेहतरीन है। यहाँ एचडीआर में पीक ब्राइटनेस 1600 निट्स की है और HDR and Dolby Vision videos तो यहाँ बस देखते ही रहो। इसकी आउटडोर पीक ब्राइटनेस 2000 निट्स की है और बाहर यूज करने पर कभी कोई इशू नहीं होने वाला, लेकिन थोड़ा ज्यादा यूज करने पर हीट की वजह से कभी-कभी ब्राइटनेस कम हो जाती है। ये आईफोन की बेस्ट डिस्प्ले है अब तक की। इसके बाकी फीचर्स जैसे type C port, processor, battery life, software एकदम प्रो फोन जैसे ही है।
मैडम प्रो फोन मतलब क्या ये प्रो फोन नहीं है क्या?
हाँ सर, ये प्रो फोन नहीं है, लेकिन अभी तक का एक्सपीरियंस प्रो फोन से कम लगा है क्या? सारे एक्सपीरियंस लगभग सेम ही तो है। क्या टेलीफोटो कैमरा का ऑप्टिकल होना जरूरी है क्या? डिजिटल जूम से भी ऑप्टिकल जैसे फोटोज आए ना। और रिफ्रेश रेट की प्रॉब्लम्स तो उन लोगों को होती है जो 120 हर्ट्ज यूज करते हैं। और सर आप कंप्लेन मत करो, अगर आप आईफोन लवर हो ना तो अपने एक्सपीरियंस पे फोकस करो। ये फोन यूज करने में इतना अच्छा है कि 6.1 इंच डिस्प्ले होने के बाद भी इतना कंफर्टेबल है, ऐसा लगता है मानो 12 मिनी पकड़ा हो। iPhone 14 की तरह इसका फ्रेम नहीं है, यहाँ ये कॉन्टोर डिजाइन है जिससे इसे पकड़ना और भी ज्यादा कंफर्टेबल हो गया है। इसे वन हैंड यूज करना तो बहुत अच्छा लगा, और खासकर तब जब S23 ultra जैसा फोन यूज किया हो। पीछे ग्लास और इसका फ्रेम दोनों मैट फिनिश है तो फिंगरप्रिंट की चिपचिप वाली टेंशन भी नहीं। लेकिन कुछ यूजर्स के ग्लास ब्रेक हो रहे हैं इजीली, क्योंकि इस साल एप्पल ने कॉस्ट कटिंग की है, तो यहाँ केस यूज करना ही बेस्ट लगा। यहाँ डिस्प्ले में ऑलवेज ऑन का फीचर नहीं है तो थोड़ा कभी-कभी मिसिंग फील होता है, जैसे एकदम अगर फोन की डिस्प्ले पर टाइम देखना हो या कोई नोटिफिकेशन आइकन देखना हो तो। वैसे इसका लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन एक नंबर है। एप्पल जो भी फीचर ऐड करता है ना, उसे पूरे दिल और रिसर्च के बाद ही ऐड करता है। इसके लॉक स्क्रीन पर विजिट्स भी ऐड कर सकते हैं। iOS की बात करना कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि iOS में ज्यादा चेंज नहीं होता और क्वालिटी पर फोकस होता है। ये इतना स्मूथ है कि इससे इसी तरह खेलते रहो और टाइम पास हो जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसके हैप्टिक्स टॉप नॉच हैं और इस तरह से डिस्प्ले होल्ड करना एक अलग ही एक्सपीरियंस है। इंडिया में आई मैसेज ज्यादातर लोग यूज नहीं करते, लेकिन फेस टाइम का यूज बढ़ रहा है। अगर किसी की फैमिली में सबके पास आईफोन हो तो फेस टाइम की क्वालिटी व्हाट्सएप वीडियो कॉल से बेटर है। इसके सारे फीचर्स का तो एक अलग से ही वीडियो बनाना पड़ेगा। इस फोन को 5 से 6 साल के ओएस अपडेट मिलेंगे तो ये फोन फ्यूचर प्रूफ है। एक बार लो और यूट्यूब वीडियोस देखना बंद कर दो। अरे भाई मेरा नहीं और यूट्यूबर्स का। मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें। एप्पल A16 bionic processor है जो बहुत ही पावरफुल एंड ऑप्टिमाइज्ड है।
वैसे मैं फ़ोन का बेस्ट यूज़ वीडियो एडिटिंग में ही करती हूँ और यहाँ वीडियो एडिटिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है। बाकी गेमर्स को भी इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए। इसका प्रोसेसर भी पाँच साल तक आराम से चलेगा। जैसे वो ऐड था ना कि गाड़ी बंद ही नहीं होती। टाइप सी पोर्ट होने की वजह से एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो गया है, जहाँ किसी भी अच्छी सी टाइप सी केबल से इसे चार्ज करना या कोई भी टाइप सी एसेसरीज जैसे एसएसडी या टाइप सी ईयरफोन यूज़ करना, वैसे इसकी स्पीड बहुत कम है कंपटीशन के हिसाब से। बैटरी लाइफ इसकी सही है, नॉर्मल यूज़ पर सात से आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाता है, लेकिन आउटडोर यूज़ पर छह से सात घंटे के आसपास ही रहा। चार्जिंग के लिए मैंने इसे सैमसंग एंड नथिंग के एडेप्टर और सैमसंग की केबल से चार्ज किया, तो वहाँ मुझे कोई इशू नहीं हुआ। पहले दिन थोड़ा हीट हुआ था, लेकिन अब हीट नहीं होता। मैंने चाहे घर पर वाईफाई यूज किया हो या सेलुलर डाटा, यहाँ किसी भी टाइप की कोई कनेक्टिविटी इशू नहीं रहा और आउटडोर में एयरटेल पर 5G and VI पर 4G एकदम मस्त चला। किसी से बात करने में भी कोई इशू नहीं हुआ और पीछे एप्पल का लोगो और आगे डायनामिक आइलैंड देखकर भी बहुत अच्छा लगा। और अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो नीचे डायनामिक शेप में सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा दो और कैमरा जैसा नोटिफिकेशन बेल है उसे भी। कुछ बातें जो डिस्कस नहीं की वो अभी बता देती हूँ, जैसे इसका फ्रेम एल्यूमिनियम का है और ग्लास सिरेमिक सील्ड का। पीछे 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर है और 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। मेन सेंसर को ही टेलीफोटो डिजिटल जूम के लिए यूज किया जाता है, जिससे क्वालिटी अच्छी रहती है और फ्रंट में 12 मेगापिक्सल का सेंसर है। यहाँ फेस आईडी एकदम परफेक्ट काम करती है और सिक्योर भी है। सॉफ्टवेयर अपडेट टाइमली मिल जाते हैं और फर्स्ट डे ही सभी फोन को। इसका ये म्यूट स्विच बहुत यूजफुल है अगर घर पर, ऑफिस में या कहीं कोई इमरजेंसी है और फोन को म्यूट करना हो तो। अब मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट करो, फिर मिलते हैं।